Hello friends, तो आज हम देखने वाले हैं वर्ड मीनिंग यानी vocab of January five two thousand twenty two. और ये जो vocab हमने लिया है ये लिया है editorial section of the Hindu से। और जो आर्टिकल है उस आर्टिकल का जो टाइटल था transition in peril on military crackdown in Sudan. और ये इंडिया के बाहर का एक प्रकार से आर्टिकल है। उस पर जो कुछ सूडान में हो रहा है आजकल, उस पर आज यहाँ पे एक एडिटोरियल लिखा गया है। तो सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा समराइज़ करना चाहूँगा कि एक्चुअली सूडान में हुआ क्या है। तो सूडान में मिलिट्री और गवर्नमेंट, जैसे कि अपने यहाँ मिलिट्री होती है तो मिलिट्री को कौन कंट्रोल कौन करता है, सरकार कंट्रोल करती है। वैसे ही अगर हम पाकिस्तान का देखें तो सरकार जैसा भी जो इमरान खान मुख्यमंत्री सॉरी प्रधानमंत्री तो हैं, बट उन पे जो कंट्रोल होता है बहुत हद तक मिलिट्री का होता है। वैसे ही सूडान में क्या हुआ है कि मिलिट्री ने प्रधानमंत्री को, जो वहाँ के पीएम थे, उनको एक प्रकार से हटने पे मजबूर कर दिया है। पूरा पावर अपने पास रखा है, पूरा प्रिविलेज अपने पास रखा है, पूरा एडवांटेज लिया और सोचा है कि सरकार को हटा के हम जो डायरेक्ट कंट्रोल करें जनता पे। इसके बाद उन्होंने किया अपने हिसाब से सही है, वो बहुत टाइम से ऐसा कंट्रोल रखे आए हुए थे, पर इनडायरेक्टली था। बट जैसे उन्होंने डायरेक्ट इस चीज़ को किया है, यानी सरकार को हटा के डायरेक्ट कंट्रोल लेने की कोशिश की है, वहाँ की पब्लिक जो है भड़क उठी है और उसके बाद वहाँ पे विरोध शुरू हो गया है। तो उसके बाद ये जो विरोध हुआ है उसी पे ये आर्टिकल है कि मिलिट्री को चाहिए कि एक नया पीएम को अपॉइंट किया जाए और जल्दी से जल्दी जो डेमोक्रेसी है, जो अपना गणतंत्र है, उसको वापस प्लेटफॉर्म पे लाया जाए। बट प्रॉब्लम ये है कि अगर वो किसी और को अब पीएम अपॉइंट करेंगे तो भी क्या जनता इस चीज़ को मानेगी? तो कई सारे प्रॉब्लम्स हैं आ, सरकार के सामने भी, वहाँ पे मिलिट्री ग्रुप के सामने भी, और सूडान में तो है ही। तो उसी पे ये आर्टिकल है, उसी से हमने वर्ड मीनिंग उठाया है। तो सबसे पहले हम टाइ, अपने टाइटल जाना, transition in peril on military crackdown in Sudan. तो सबसे पहले हम इसका ही मतलब समझते हैं कि टाइटल का क्या मतलब है। तो हम देखते हैं ट्रांजिशन। ट्रांजिशन मैंने हिंदी में भी लिखा हुआ है कि ट्रांजिशन पढ़ते कैसे हैं। तो ट्रांजिशन बहुत लोग बोलते हैं, ट्रांजिशन मैं भी बोल रहा हूँ, बट ट्रांजिशन भी सही है, बट ट्रांजिशन ट्रांजिशन ये नाउन भी है और वर्ब भी है, नाउन भी है और वर्ब भी है। A change from one state to another, a change from one state to another, जैसे परिवर्तन हो रहा है तो उसे हम ट्रांजिशन कह सकते हैं। जैसे कि अगर मान लीजिए कोई एक चीज़ जो है, एक चीज़ से, जैसे मान लीजिए यहाँ पे कहने का सेंस यह है कि जैसे डेमोक्रेसी अभी क्या है, जैसे मिलिट्री ग्रुप हावी हो गया है तो वहाँ की डेमोक्रेसी ख़त्म हो गई है। तो अगर डेमोक्रेसी आ जाती है तो वहाँ पे परिवर्तन हो जाता है, तो ये ट्रांजिशन हो रहा है, ट्रांजिशन हो रहा है, ठीक। वैसे ही अगर हम बात करें नेक्स्ट वर्ड की, पेरिल। पेरिल हम इसको पढ़ रहे हैं, लेकिन एक्चुअल पढ़ने का तरीका जो है वो है पेरल। पेरल, पेरल ये जो है नाउन है और इसका मतलब होता है ग्रेट डेंजर, ग्रेट डेंजर, गंभीर संकट, खतरा, something that is very dangerous. Next word है क्रैकडाउन। क्रैकडाउन यह है नाउन। क्रैकडाउन का मतलब है एक्शन टू स्टॉप बैड और इलीगल बिहेवियर, कड़ी कार्रवाई करना। अब यहाँ पे अब इसका हम मतलब समझते हैं। Transition in peril on military crackdown in Sudan. Transition in peril on military crackdown in Sudan. Transition यानी जो बदलाव का दौर है, परिवर्तन है, पेरल बहुत बड़े गंभीर संकट में है। ये जो ट्रांजिशन हो रहा है उसमें बहुत गंभीर संकट है। On military crackdown in Sudan, military जो क्रैकडाउन कर रही है यानी कि कड़ी कार्रवाई कर रही है, किसके ऊपर, जो पब्लिक है वहाँ की, उनके ऊपर जो कड़ी कार्रवाई कर रही है या फिर अपने ऊपर अपने कंट्रोल लेने की कोशिश कर रही है कार्रवाई करके, तो उसमें क्या है कि on military crackdown, crackdown यानी आप समझ रहे हो कि कड़ी कार्रवाई जो किया जा रहा है मिलिट्री के द्वारा, तो ये गंभीर संकट में ये जो परिवर्तन का दौर है, ये परिवर्तन जो हो रहा है उसमें बहुत ही गंभीर संकट है। अब हम यहाँ पे जो अपना वर्ड है उसको हमने बता दिया, transition in peril on military crackdown in Sudan, ये उससे रिलेटेड एक सेंटेंस दिया हुआ मैंने। एक और वर्ड आप देख सकते हो, एक और sentence, the military should end the crackdown in Sudan and pave the way way for democracy. The military should end the crackdown in Sudan, मतलब कार्रवाई करना, जैसे जो पब्लिक है उस पर बहुत कठोर एक्शन लेने के बजाय, जो सूडान की जो मिलिट्री है उसको कठोर एक्शन लेने के बजाय एक डेमोक्रेसी का पेव मतलब होता है रास्ता बनाना, to cover an area of ground, ठीक है, जो रास्ता बनाना चाहिए डेमोक्रेसी का, शुड एंड द क्रैकडाउन मतलब कि मिलिट्री को एंड करना चाहिए कठोर कार्रवाई, कहाँ पे, सूडान में, और क्या करना चाहिए, डेमोक्रेसी के रास्ते पे चलना चाहिए और उसको मतलब सुगम बनाना चाहिए, आसानी से मतलब जाना चाहिए डेमोक्रेसी की तरफ। नेक्स्ट वर्ड है, फोर के बाद फिफ्थ नहीं लिखा क्या, अच्छा सिक्स लिख दिया, चलो कोई ना। Battered, battered, battered means no longer looking एक मिनट, नो लॉन्गर लुकिंग, हाँ नो लॉन्गर लुकिंग न्यू, यहाँ पे एक वर्ड कट गया है, नो लॉन्गर लुकिंग न्यू यानी कि डैमेज्ड, आउट ऑफ शेप, घिसा पीटा, खराब, बैटर्ड। इसको हम आर को यहाँ पे साइलेंट रखना और पढ़ते हैं बैटर्ड, बैटर्ड। नेक्स्ट वर्ड है chaos, C H A O S, C H A O S, chaos, ये क्या है? नाउन है। A state of great disorder, confusion, गड़बड़ी, घोर अवस्था। तो बैटर्ड घिसा पिटा यानी खराब, केओस मतलब गड़बड़, घोर अव्यवस्था, अव्यवस्था। यहाँ पे क्या हुआ है, एक सेंटेंस देखते हैं। The resignation of Sudan civilian prime minister, जो वहाँ के सूडान के यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने रेजिग्नेशन दे दिया है। हैज़ पुश पुश्ड द कंट्री, उन्होंने क्या किया है, कंट्री को पुश कर दिया, ढक ढकेल दिया है। फिर उसके बाद यहाँ पे कॉमा लगाया है और उसके बाद आप देखो यहाँ पे, यहाँ पे क्या है, पुश्ड द कंट्री है, उसके pushed the country already battered by political instability. यहाँ पे ऑलरेडी इंस्टेबिलिटी, यहाँ पे क्या हो रहा है कि ऑलरेडी यानी पहले से ही, बैटर्ड मतलब आपने देखा कि खराब, पहले से ही खराब पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी, यानी जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है वहाँ की पॉलिटिक जो स्टेबिलिटी वहाँ पे पहले से ही इंस्टेबल है, सही नहीं है। और क्यों सही नहीं है? Anti military protest and violence, military के विरोध में जो प्रोटेस्ट और वायोलेंस हो रहा है उसके वजह से जो वहाँ की पॉलिटिकल स्थिति है वो सही नहीं है। और इसके बाद प्राइम मिनिस्टर जो है सूडान के, उन्होंने रेजिग्नेशन दे दिया है। तो वो क्या करता है, इसको और ही इनटू फर्दर केओस, क्या करता है, इसको और ही गड़बड़ी यानी घोर अव्यवस्था में डालता है। तो फिर से हम सेंटेंस देखते हैं। The resignation of Sudan civilian prime minister has pushed the country already battered by political instability, anti military protest and violence into further chaos. ठीक है, नेक्स्ट वर्ड देखेंगे हम। नेक्स्ट वर्ड है आउस्ट। आउस्ट ये क्या है? वर्ब है, वर्ब है, वर्ब है। और यहाँ पे पास्ट पार्टिसिपल, पास्ट टेंस का है और ये पास्ट पार्टिसिपल यानी सेकेंड, जो सेकेंड फॉर्म ऑफ वर्ब है, ये थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब है। तो ये फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब, ये सेकंड और ये थर्ड। तो क्या हुआ यहाँ पे? Oust, ousted, ousted, oust, ousted, ousted. इसका मतलब क्या होता है? To force somebody, to force somebody out of a job, यानी किसी को नौकरी या अधिकार पद से बाहर निकाल देना, किसी को नौकरी या अधिकार पद से बाहर निकाल देना, यानी नौकरी उसकी छीन लेना एक प्रकार से, तो आउस्ट बोलते हैं हम। और छीन लेना, ज़बरदस्ती छीन लेना, यहाँ पे उसका जो अधिकार है, जो नौकरी है, उसको ज़बरदस्ती छीन लेना। नेक्स्ट वर्ड हम देखते हैं और वो है कू।
कू, यहाँ पे पी रहेगा वो साइलेंट रहेगा, और ये क्या है, एक नाउन है। क्या है, एक नाउन है, और इस नाउन का मतलब है चेंज, इस जो कू वर्ड है इसका मतलब है change of government, change of government. और वो कैसे होता है, वायोलेंटली होता है, जो मतलब यहाँ पे तख्ता पलट जो होता है वो सडन, अचानक होता है, कानूनी रूप से गलत होता है, और वायोलेंटली यानी कि विरोध प्रदर्शन के बाद होता है, या फिर मतलब वहाँ पे विरोध प्रदर्शन होते हैं उस टाइम में जो तख्ता पलट होता है उसको हम कहते हैं। तो कू का मतलब आपको ध्यान रखना है, कू मतलब सरकार का तख्ता पलट या चेंज ऑफ गवर्नमेंट वायोलेंटली या फिर सडन एंड इलीगल, ठीक है। Change of government, change of government sudden and illegal, ये आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं और एक और वर्ड देखते हैं, उसके बाद हम अपना सेंटेंस देखेंगे। और जो अपना नेक्स्ट वर्ड है वो है रीइंस्टेट, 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 रीइंस्टेट। तीन वर्ड में ती, इसको तीन सिलेबल में पढ़ेंगे, रीइंस्टेट, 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 ठीक है। रीइंस्टेट को अगर हम देखें तो उसका मतलब होता है किसी को उसके पूर्व पद पर वापस लेना, यानी जो पुरानी नौकरी थी उस पर वापस भेज देना। जैसे हमने क्या किया, पहले प्रमोशन किया उसका, फिर उसको हमने डिमोशन कर दिया। तो यहाँ पे क्या होता है, <clears throat> to give back a job और position that was taken from somebody, जिसको to give back a job और पोजीशन, उसको जो है उसका जॉब या पोजीशन वापस कर देना जो किसी से लिया गया था, ठीक है। जैसे किसी को उसके पूर्व पद पर वापस ले लेना, जैसे उसको हमने पहले प्रमोशन दिया था फिर उसको हमने डिमोशन कर दिया। रिस्टोर हम एक अलग सिनोनिम की तरफ से यूज, सिनोनिम की तरफ हम यूज कर सकते हैं रिस्टोर वर्ड को। तो यहाँ पे आप देख सकते हो to return its former position और रोल, यानी वो जहाँ पे था उसी को हमने पहले प्रमोशन दिया फिर डिमोशन करके जो जहाँ पे था वहाँ पे ला दिया। तो एक सेंटेंस देखते हैं, अपना सेंटेंस है, एक सेकेंड, हाँ अपना सेंटेंस है, एक मिनट, हम्म, अपना जो सेंटेंस है वो है मिस्टर हैमडॉक। हैमडॉक कौन है? सूडान के प्राइम मिनिस्टर हैं। हैमडॉक जो है वो सूडान के प्राइम मिनिस्टर हैं। तो हम ये कह रहे हैं mister Hamdok who was ousted in a military, who was ousted in a military coup in October and then reinstated as part of an agreement. पहले हम इसको वर्ड का मतलब देखते हैं। तो मिस्टर हैमडॉक के बारे में अब बताया जा रहा है, मिस्टर हैमडॉक के बारे में क्या बताया जा रहा है कि who was ousted in a military coup. Ousted मतलब आपको बताया, ऑस्टेड मतलब फिर मैं आपको दिखा देता हूँ कि ऑस्टेड मतलब यहाँ पे क्या आपने देखा कि उसकी नौकरी या अधिकार पद को किसी नौकरी या अधिकार पद से बाहर निकाल देना जबरदस्ती, ठीक है। तो क्या कर रहे हैं, ousted in a military coup, उन्हें जबरदस्ती बाहर निकाल दिया गया, ठीक है, उन्हें जबरदस्ती बाहर निकाल दिया गया और सरकार का तख्ता पलट। Who was ousted in a military coup in October and then reinstated as part of an agreement. पहले उन्हें क्या है कि मिलिट्री में भर्ती किया गया था, ठीक है, फिर उन्हें मिलिट्री में से निकाल दिया गया। Who was ousted in a military coup, in a military coup in October and then reinstated, reinstated as part of an agreement, और उन्हें फिर उनका जो वापस पद था वही दे दिया गया एग्रीमेंट के तहत। यानी पहले से बात समझौता हुआ था कि ठीक है कुछ दिन तक हम रहेंगे, उसके बाद जो है आ, हम हट जाएंगे या जो कुछ भी, तो उसके बाद उनका जो है वापस उनको हटा दिया गया। एग्रीमेंट का ये पार्ट भी था। और ये अब इनके बारे में बता रहा है, एक सेकेंड थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं, हाँ अब सही है। यहाँ पे अब क्या हो रहा है, मिस्टर हैमडॉक के बारे में तो ये सारी डिटेल थी इतने से लेके यहाँ तक कि उन्होंने क्या हुआ था, पार्ट क्या था, ये एक समझौता हुआ था, उन्हें पार्ट पहले ऊपर भेजा गया मिलिट्री में, फिर वापस ला दिया गया। फिर हम इसको यहाँ से देखते हैं, failed to convince the protesters that he could form an independent technocratic government that would complete democratic transition. फिर देखते हैं Mister Hamdok failed to convince the protesters that he could form an independent technocratic government that would complete Sudan's democratic transition. तो उन्होंने क्या किया था कि जो उन्होंने कहा, मतलब सोचा था कि जो इंडिपेंडेंट यहाँ पे गवर्नमेंट होगी वो फेल हो गया उस चीज़ को पूरा करने में। Failed to convince the protesters, जो प्रोटेस्टर्स हैं उनको कन्विंस नहीं कर पाए, उनको कन्विंस करने में फेल हो, हो गए कि यहाँ पे जो गवर्नमेंट उनको मतलब लग नहीं लगा, जैसे जो प्रोटेस्टर्स हैं उनको पहले लगा कि ठीक है ये जो काम है ये कर सकते हैं, लेकिन उन्होंने बाद में जो है अभी वो काम को आगे बढ़ा ही रहे थे, जैसे कि एक बैक तो हो नहीं जाएगा वहाँ पे, जैसे कुछ हुआ मतलब इन्होंने कोशिश अपनी तरफ से की, मिलिट्री ने फिर क्या किया, इनका जो एक ग्रुप बनाया था, काउंसिल, काउंसिल था, उसको ख़त्म कर दिया। तो इसके वजह से अब जो काम ये कर रहे थे वो हो नहीं पाया। तो फिर जो प्रोटेस्टर्स थे, जो वहाँ की पब्लिक है, वो क्या करने लगी, प्रोटेस्ट करने लगी। और ही इंडिपेंडेंट टेक्नोक्रेटिक गवर्नमेंट, टेक्नोक्रेटिक का मतलब आप देख लीजिए कि एक सोसाइटी, ऐसी सोसाइटी जहाँ पे टेक्निकल एक्सपर्ट्स होंगे, और वो कौन से बेस्ट टेक्निकल एक्सपर्ट्स होंगे। तो सूडान का जो डेमोक्रेटिक ट्रांजिशन था कि यहाँ पे डेमोक्रेटिक फिर से आएगा, डेमोक्रेसी फिर से आएगा, उसको जो है जो वहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं वो उसको फुलफिल नहीं कर पाए, और फिर अभी जो है वहाँ पे प्रोटेस्ट चल रहा है और जो वहाँ के पीएम है उन्होंने रेजिग्नेशन दे दिया है।
नेक्स्ट वर्ड है ट्रेटर। ट्रेटर मतलब अब हमने पूरा स्टोरी समझ लिया है, अब हम ज़्यादातर फोकस करेंगे वर्ड मीनिंग्स पे। Traitor, a person who is not loyal to his और हर कंट्री और फ्रेंड एटसेट्रा। ट्रेटर मतलब आप देख सकते हो गद्दार हो रहा है। ट्रेटर मतलब गद्दार, ट्रेटर मतलब गद्दार या देशद्रोही, ठीक। नेक्स्ट है एग्जाम्पल देख लेते हैं छोटा सा। अब हम स्टोरी समझ चुके हैं, अब हम फोकस करेंगे। Mister Hamdok called traitor by the protesters. जो प्रोटेस्ट करने वाले हैं, जो वहाँ की जनता है, उन्होंने क्या कहा? ट्रेटर, उनको वहाँ पे ट्रेटर बोला। ट्रेटर यानी गद्दार, देशद्रोही। फिर हम बात करेंगे सॉवरेंटी। सॉवरेंटी, सॉवरेंटी, सॉवरेंटी हिंदी में क्या होता है? संप्रभुता, संप्रभुता। अब इसका मतलब होता है the power that a country has control its own government. The power that a country has a control to control to its own government. अब इसका मतलब ये है कि जैसे हम इंडिया में रह रहे हैं तो हम इंडिया में हमें एक पावर होता है ताकि हम अपने गवर्नमेंट को कंट्रोल कर सकें। अगर हमें कोई सरकार अच्छी नहीं लग रही है तो हम उसे चेंज कर सकते हैं, तो उसी को हम सॉवरेंटी कहते हैं। तो उसी को हम देखेंगे आगे एग्जाम्पल में। नेक्स्ट है, या फिर हम इसका एग्जाम्पल तो समझ रहे हैं, सॉवरेंटी मतलब जो हमने एक एग्जाम्पल दे दिया इंडिया का। नेक्स्ट वर्ड है डिसबैंड, अलग अलग हो जाना या कर देना। Disband, to stop existing as a group, to stop existing, अरे यार कुछ देखना पड़ेगा, ठीक। To stop existing as a group, to separate, अलग अलग हो जाना या कर देना, ठीक। अलग अलग डिसबैंड यानी जो उन्होंने एक्चुअली हुआ क्या था, अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जनरल एब्डेल, जो जनरल एब्डेल हैं यानी मिलिट्री के एक हैं, ये मिलिट्री के हैं, एब्डेल जो हैं, ये एब्डेल जो है वो मिलिट्री के हैं। उन्होंने क्या किया, डिसबैंड कर दिया। किसको? काउंसिल को। काउंसिल को उन्होंने डिसबैंड कर दिया, यानी ग्रुप जो बना हुआ था उसे ख़त्म कर दिया एक प्रकार से, आगे बढ़ने वाला वो ग्रुप ही ख़त्म कर दिया। इस आर्टिकल को आप पढ़ेंगे तो समझ में आएगा। नेक्स्ट वर्ड है प्रिविलेज। प्रिविलेज मैंने हिंदी में लिखा हुआ है privilege, a special right और advantage that only one person और ग्रुप हैज। विशेष अधिकार, विशेष अधिकार, विशेष अधिकार। The generals have tried everything to protect the military's privileges. अब the generals have tried everything to protect the military's privileges. और यहाँ की जो मिलिट्री है वो पूरी कोशिश करी कि हम जो ये अधिकार है उसका अधिकार का फ़ायदा उठाएं। तो एवरीथिंग उन्होंने जो बचाने के लिए, अपना जो विशेष अधिकार है उसको बचाने के लिए बहुत कुछ किया है, मतलब सब कुछ ट्राई कर रहे हैं वो। नेक्स्ट वर्ड आता है और इसी से एक वर्ड बना हुआ है एरर।
एर यानी एरर। एरर का अगर हम मतलब देखें टू मेक मिस्टेक्स, और यहाँ पे नेक्स्ट मीनिंग हो जाता है टू बी और do wrong. To be मतलब गलत होना या गलती करना, गलत होना या गलती करना। आ, इसका भी हम एक सेंटेंस देखते हैं। But where they erred was in miscalculating the will, sorry यहाँ पे आपको डब्लू नहीं पता चल रहा होगा, ये मेरी हैंड राइटिंग की वजह से है। पहले डब्लू है, फिर आई है, फिर डबल एल है, विल ऑफ द प्रोटेस्टर्स, ठीक है। यहाँ पे but where they erred was in miscalculating the will of the protesters, यानी ये मिलिट्री के बारे में कह रहा है कि उन्होंने अपने तरफ से तो सब कुछ सही किया, बट वो गलती कहाँ कर बैठे, वो गलती वहाँ कर बैठे कि वो मिसकैलकुलेट कर दिए, उन्हें पता ही नहीं चला, मतलब मिसकैलकुलेट, उन्हें कैलकुलेशन सही से नहीं लगा पाए कि एक्चुअली प्रोटेस्टर्स इतने ज़्यादा उनके ऊपर हावी हो जाएंगे। अभी कई सप्ताह से जो है ये प्रोटेस्ट चल रहा है। नेक्स्ट वर्ड है सैंज। सैंज का मतलब होता है विदाउट, के बिना। प्रीपोजिशन है एक, यहाँ पे आप देख रहे हो कि एक प्रीपोजिशन है। नेक्स्ट वर्ड हम देखेंगे और नेक्स्ट वर्ड है अपना टेक ओवर। र जो है साइलेंट रहता है, take over, take over the act of acting control, the act of taking control of something, नियंत्रण लेने का कार्य। यहाँ पे नियंत्रण ले लेना, टेक ओवर करना, यानी the act of taking control of something, कोई कंट्रोल है उसको अपने वश में कर लेना। नेक्स्ट वर्ड आता है एक्सट्रीमली, यानी एक्सट्रीमली को आप देखो वेरी, वेरी मतलब बहुत, वेरी गुड, ठीक है, हम बोलते हैं ना वेरी गुड, यानी वेरी मतलब अत्यधिक, बहुत अच्छा। वैसे ही एक्सट्रीमली का मतलब बहुत होता है, अत्यधिक। और एक नेक्स्ट वर्ड है अनपॉपुलर। अनपॉपुलर का मतलब not liked by many people, जो बहुत से लोगों के द्वारा पसंद ना किया जाता हो, not liked by many people. Next हम बढ़ेंगे और एक सेंटेंस देखते हैं। A direct take over of the government by the military would be extremely unpopular. और direct take over of the government, फिर जब स्टार्टिंग में मैंने बताया कि एक्चुअली हुआ क्या है, तो आप देखो कि गवर्नमेंट के द्वारा जो ये डायरेक्ट टेक ओवर करने की कोशिश की जा रही है गवर्नमेंट को मिलिट्री के द्वारा, ये बहुत से ज़्यादा लोगों के मतलब बहुत ज़्यादा लोगों के अच्छा नहीं लगा ये तरीका और बहुत ही अनपॉपुलर तरीका है ये। नेक्स्ट वर्ड हम देखेंगे वो है इंडोर्स। इंडोर्स, इंडोर्स का मतलब होता है to say publicly that you give an official, to give sub, to say publicly that you give official support और agreement to a plan, to a plan, statement और डिसीजन। कोई एक प्लान है या स्टेटमेंट है या डिसीजन है तो उसको आप पब्लिकली कहते हो कि मैं इसको सपोर्ट दूंगा और ऑफिशियली आप उस काम को करते हो तो उसे हम इंडोर्स कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड है काउंसल। काउंसल का मतलब होता है हिंदी में परिषद, और ये एक लोगों का नहीं होता, ये ग्रुप ऑफ पीपल होता है, यानी कई लोगों का समूह होता है, जैसे जो चुने जाते हैं जनता के द्वारा, ताकि वो किसी टाउन में यानी किसी कस्बे में या फिर कंट्री पे अपना जो है काम कर सकें। जैसे हमने क्या अपना खुद हम देखते हैं तो काउंसिल मिनिस्टर्स अपने जो होते हैं तो वो एक प्रकार से कई लोगों का ग्रुप होता है, उसे हम काउंसिल बोलते हैं। तो नेक्स्ट अपना वर्ड देखेंगे हम यहाँ पे, the prime minister should be selected by a legislative council. एक लेजिस्लेटिव जो है वो लोकसभा काउंसिल के द्वारा जो है वहाँ का वहाँ पे सेलेक्ट किया जाएगा प्राइम मिनिस्टर का, और and then endorsed and then endorsed by the sovereignty council. उसके बाद ऑफिशियली सपोर्ट किया जाएगा। ऑफिशियली, ऑफिशियली यहाँ पे सपोर्ट होता है, इंडोर्स मतलब, तो ऑफिशियली सपोर्ट किया जाएगा किसके द्वारा, सॉवरेंटी काउंसिल के द्वारा। वहाँ पे एक मान लीजिए एक लेजिस्लेटिव काउंसिल है, एक सॉवरेंटी काउंसिल है, सॉवरेंटी काउंसिल। तो यहाँ पे पहले लेजिस्लेटिव काउंसिल के द्वारा प्राइम मिनिस्टर यहाँ से सेलेक्ट किया जाएगा, उसके बाद जो है सपोर्ट किया जाएगा, ऑफिशियली सपोर्ट किया जाएगा सॉवरेंटी काउंसिल के द्वारा। नेक्स्ट हम और नेक्स्ट और लास्ट वर्ड देखते हैं आज का, और ये अपना वर्ड है enfeeble, E N F double E B L E D, enfeebled adjective है, यानी एक विशेषता बताएगा और ये विशेषता बताता है कमजोरी का, ठीक है, मेड वीक और फीबल। एग्जाम्पल अगर हम देखें, weeks long protests have also paralysed an already enfeebled economy. Weeks long protest, जो कई सप्ताह से ये प्रोटेस्ट चलता आ रहा है, उसने क्या किया है, have also paralysed an already enfeebled, यानी पहले से ही कमज़ोर अर्थव्यवस्था को प्रोटेस्ट ने और भी कमज़ोर पैरालाइज कर दिया है। तो Friends, इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।